रेप केस का आंकड़ा पता नहीं है आपको?
राजेंद्र, लगता है ये केस भी फाइलों में ही दम तोड़ देगा।
इस बार कहां सेट है singham 3 की स्टोरी, किससे फाइट करेंगे इस बार Singham? जी हाँ दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Bollygrad Studioz की इस नई अपडेट में। अजय देवगन फिर से अपने बाजीराव Singham के रोल में दिखने वाले हैं, पर एज अ कैमियो नहीं बल्कि एज अ लीड एक्टर। जी हाँ, 8 साल के लंबे इंतजार के बाद आखिरकार अजय देवगन की कॉप एक्शन फ्रेंचाइजी की थर्ड इंस्टॉलमेंट singham 3 बड़े पर्दे पर जल्दी आने वाली है। अजय देवगन ने एक इंटरव्यू के दौरान बताया कि वो एक बार फिर से Singham के रोल में नजर आने वाले हैं। अजय देवगन और बॉलीवुड के हिट मशीन कहे जाने वाले Rohit Shetty ने singham 3 की कहानी तैयार कर ली है और जल्दी इस पर काम भी शुरू होने वाला है। अब तक Rohit Shetty ने कई हिट कॉप एक्शन फिल्में दी हैं, जिसमें से एक Singham भी है। अभी तक लोगों को लग रहा था कि सूर्यवंशी ही Singham की फ्रेंचाइजी फिल्म है, पर ऐसा नहीं है। सूर्यवंशी और सिम्बा की कहानी Singham की स्टोरी से जुड़ती जरूर है, पर ये दोनों फिल्में अलग हैं। Singham फिल्म की स्टोरी लाइन बाजीराव Singham की है। पहली मूवी में बाजीराव गोवा के क्राइम से लड़ते हैं, दूसरी सीरीज में मुंबई के क्राइम से लड़ते हैं। अब इस बार Rohit Shetty इस फिल्म को अलग लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं। आखिर 8 साल के बाद ये फिल्म आ रही है, तो दर्शकों को Rohit Shetty और अजय देवगन से काफ़ी उम्मीदें हैं और इन उम्मीदों पर खरा उतरने के लिए Rohit Shetty इस फिल्म को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं। इस बार singham 3 की स्टोरी पाकिस्तान के क्राइम पर बेस्ड होगी। जी हाँ, Rohit Shetty इस फिल्म को इस बार इंटरनेशनल लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं। अजय देवगन इस बार बाजीराव Singham बनके पाकिस्तान के आतंकवाद से लड़ेंगे। अगर बात करें कास्ट की तो सूर्यवंशी स्टार अक्षय कुमार और हमारे प्यारे सिम्बा यानी कि रणवीर सिंह इस बार फिल्म में नजर आ सकते हैं, वो भी फिल्म के अंत में। आज तक Rohit Shetty ने बॉलीवुड को कई हिट फिल्में दी हैं। इनकी फिल्म हमेशा ब्लॉकबस्टर साबित होती है और 100 से 200 करोड़ के क्लब में शामिल जरूर रहती है। सूत्रों की माने तो ये फिल्म आर्टिकल 370 से रिलेटेड हो सकती है। हाल ही में आर्टिकल 370 को कश्मीर पर से हटाया गया था। पाकिस्तान अपने यहाँ से आतंकवादियों को ट्रेनिंग देकर कश्मीर भेजता है और कश्मीर की जनता को गुमराह करके वहां पे आतंकवादी घटनाओं को अंजाम देता है। और कहा यह भी जा रहा है कि इस बार इसमें ओसामा बिन लादेन वाला भी चैप्टर दिखाया जाएगा, लेकिन किस प्रकार ये तो मूवी के रिलीज होने के बाद ही पता चलेगा। तो दोस्तों, क्या आपको singham 3 का इंतजार है? क्या आप Singham फ्रेंचाइजी को पसंद करते हैं? आप अपना जवाब हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और देखते रहिए हमारा चैनल Bollygrad Studioz.